Viewers, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my channel Vehrha Tehreem Da. आज Baba Bulleh Shah का दोहड़ा पेश कर रही हूँ। मक्के गया गल मुकदी नाही, जिचर दिलों न आप मुकाइए। गंगा गया ते पाप नहीं चढ़दे, भावें सौ सौ गोते लाइए। इसका तर्जुमा कुछ यूं है कि सिर्फ मक्के जाने से ना तो गुनाह ख़त्म होते हैं और ना ही खुदा मिलता है। कब मिलेगा? जब हम अपने दिल से तकब्बुर और गुरूर को निकाल देंगे। ऐसे ही गंगा में नहाने से गुनाह ख़त्म नहीं होते, ख्वाह हम सैकड़ों गोते लगाए, कितनी मर्तबा हम गंगा के पानी में डुबकियां लगाएं, गुनाह ख़त्म नहीं हो सकते। इस दोहड़े में Baba Bulleh Shah ने ये पैगाम दिया है कि इंसान मुक़द्दस मकामात की कितनी बार ज़ियारत कर ले, वहाँ जाकर कितनी इबादतें और रियाज़तें कर ले, कितनी दफ़ा वो मक्का जाए और तवाफ़ करे और कितनी मर्तबा वो गंगा में जाए और बार बार स्नान करे, वो कभी पाक साफ़ नहीं हो सकता। पाक साफ़ होने के लिए शर्त ये है कि दिल को पाक किया जाए, दिल में जो सियाही है उसको ख़त्म किया जाए, दिल के अंदर रोशनी पैदा की जाए। ये जो हमारी बीमारियां हैं ना, क़ल्ब की खुद पसंदी है, खुद नुमाई है, खुद सताई है, खुद गर्जी है, पहले इन सब को मिटा दिया जाए। जब ये बुराइयां ख़त्म होंगी, दिल पाक साफ होगा, फिर रब का कुर्ब जो है वो हासिल किया जा सकता है। हदीस मुबारक है कि मरने से पहले मर जाओ। कैसे? अपने नफ्स को मार लो। जब नफ्स को मार लेंगे तो फिर इन बुराइयों से पाक साफ हो जाएंगे, क्योंकि दिल पाक हो जाएगा ना, नफ्सानी ख्वाहिशात पर काबू पा लिया जाएगा। जब इंसान अपने नफ्स पर काबू पा लेता है वो फरिश्ता बन जाता है, और जब नफ्स इंसान पे काबू बन पा लेता है वो जानवर बन जाता है। तो जब अपने दिल को पाक साफ करके अपने नफ्स को।
मगलूब कर लेंगे, उस पर गालिब आ जाएंगे, दिल पाक हो जाएगा, तो फिर कुर्ब इलाही जो है उसकी मंजिल की तरफ हम गामज़न होंगे। फिर हमें रब का जो वसल है और रब की मोहब्बत जो है उसके रास्ते पर चलने की तौफीक अता होगी। असल बात ज़ाहरी इबादत नहीं, असल बात खुलूस और नेक नीयती की है, और वो दिल से वाबस्ता है। दिल पाक होगा तो सब कुछ संवर जाएगा, और दिल पाक नहीं तो कुछ भी कर लें वो बेमकसद है, वो रायगां है। एक और जगह पे Bulleh Shah फरमाते हैं कि ਫੜ ਨੁਕਤਾ ਛੱਡ ਕਿਤਾਬਾਂ ਨੂੰ, ਛੱਡ ਦੋਜ਼ਖ ਗੋਰ ਅਜ਼ਾਬਾਂ ਨੂੰ, ਬੰਦ ਕਰ ਕੁਫਰ ਦਿਆਂ ਬਾਬਾਂ ਨੂੰ, ਸਾਫ਼ ਕਰ ਦਿਲੇ ਦਿਆਂ ਖਾਬਾਂ ਨੂੰ, ਗੱਲ ਇਸੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਢੁਕਦੀ ਏ, ਇੱਕ ਨੁਕਤੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਮੁੱਕਦੀ ਏ। नुक्ता क्या है? दिल की सफाई। काश अल्लाह पाक हम सबको दिल की सफाई की तौफीक अता फरमाए, आमीन। व्यूअर्स, उम्मीद है आपको ये दोहड़ा पसंद आया होगा। अल्लाह ਸੋਹਣਾ ਤੁਹਾਡਾ ਰਾਖਾ ਹੋਵੇ।